और अब आपको दिखाते हैं Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा पर हो रहे सियासी विवाद पर Baba Bageshwar super exclusive.
Secular का मतलब ये भी नहीं है कि आप Ram काल्पनिक कहो। सेकुलर का मतलब ये भी नहीं कि रामचरितमानस पे उंगली उठाओ।
जलाओ।
सेकुलर का मतलब ये भी नहीं कि फाड़ो और जलाओ। सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि आप जो है आ, मंदिरों के ऊपर टिप्पणियां करो और या मंदिरों को ध्वस्त करो। सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि सनातनीय बहू बेटियों को प्रायोजित तरीके से फंसा करके उनके पैंतीस पैंतीस टुकड़े करो। और सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि आप पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाओ। हम तो मजहब पे भी नहीं ले जा रहे हैं, हमारे तो कुछ हिंदू भी आगी के लगे अपने अपने ठटरी के भरे न कटा, हाँ ना काटने योग्य हैं अपने, जो अपने होकर जिनके पूर्वज Ram की पूजा कर करके मर गए, जिनकी माताजी श्री रामचंद्र कृपालु भजमन से प्रातःकाल का प्रारंभ करती थी, वो कहते थे Ram की प्रमाण दो ठटरी के भरे। हमारे तो अपने हैं, हमारा सिद्धांत इनके विचारों को बदलना है कि Ram राजनीति का विषय नहीं, आस्था का विषय।
हम्म।
Ram वोट बैंक नहीं है, Ram पावर बैंक है। Ram किसी की बापौती नहीं है, Ram व्यापक है। Ram सहज हैं, सरल हैं, सुशील हैं, सुजान हैं, लेकिन सबके हैं। हमारे लिए रामचरितमानस की एक पंक्ति बहुत प्रिय है। अब Ram के संदर्भ में, किसके संदर्भ में, हमारे लिए तो प्रिय है।
हाँ,
जही विधि हो ही नाथ हित मोरा, करो सो बेगी दास में तोरा।
सरेंडर।
सीधा शरणागति, कहानी खत्म। मेरी गाड़ी तेरे हवाले, तू जाने तेरा काम जाने। हम आ गए, चाहो तार दो चाहो मार दो, जो मन करे सो करो।
तो ये बात सही है कि हमारे आदि पुरुष या हमारे पिता वही हैं, हम सारी उनकी संतान हैं। ये बात आप
बिल्कुल सबई नचावत Ram गोसाई, बंधो कीट मरकट की नाई। सबके Ram हैं और Ram के सब हैं, पर जो बेटा और बाप को भूल गया उसको परिचय करवाना गुरुओं का काम है।
हम्म।
वो हम अपना काम निभा रहे। अब निभा कैसे रहे? प्रेम से भी, कथा सुना करके भी, और चमत्कार दिखा करके भी, और जरूरत पड़ने पर उनके तर्क को काट कर वाणी को बाण बना करके।
हाँ।
वे रावण के खानदान के नहीं है तो कौन है जो Ram को मांसाहारी कहते हैं, जो Ram के होने के सबूत मांगते? अरे Ram सेतु नहीं है, Ram से तू है।
ये जानने और समझने को मजबूर नहीं है, समझने को तैयार नहीं, ये खरदूषण के गए गुजरे बेटे हैं। अगर ये भी कहें तो बहुत कम है। इसलिए हम कहते हैं हम वीरत्व के उपासक हैं, Ram वीर हैं, रघुवीर हैं, हम उपा हाँ, हम क्रोधी नहीं हैं, हम कट्टर भी नहीं, अति कट्टर हैं Ram जी के सेवक, और हम प्रभु श्री Ram की अवहेलना नहीं सुनेंगे।
तो यहां कौन खरदूषण है जो आपको बार बार दिख रहा है? ये देश अपना है, सुंदर है, नदियां है, पर्वत है, पहाड़ है।
हमें बिल्कुल दिख रहे हैं आप, अब हमें पता नहीं कि अब आपने सुना नहीं, हमें तो बहुत दिख रहे हैं ऐसे खरदूषण।
एक का नाम बताइए।
सुंदर है, सब कुछ है, Ram राज्य की स्थापना की ओर भारत बढ़ रहा, लेकिन रामचरितमानस को फाड़ा जा रहा, पालघर के संतों को मारा जा रहा, Ram को काल्पनिक बताया जा रहा, Ram के ऊपर उंगली उठाई जा रही, Ram Mandir नहीं विद्यालय अस्पताल बनने चाहिए। इन्होंने कभी ये नहीं कहा मस्जिद की जगह अस्पताल बनने चाहिए या चर्च की जगह विद्यालय बनने चाहिए, Ram Mandir की जगह अस्पताल बनने चाहिए। ये व्यवस्था
तो उन्होंने कहा कि जो विपक्ष के लोग हैं, नाम लेना कि क्या आप भी जानते हैं?
जी।
तो उन्होंने कहा कि क्या जरूरत थी मूर्ति की?
हमारी मति अगर आप पूछो तो हम बोल रहे हैं, हाँ हाँ, तो हाँ बहुत जरूरत है।
हाँ, आप ही की मती पूछ रहे हैं।
रामलला छोटे थे तो 500 साल तक परेशान किया, अब थोड़ा बड़े हो गए, ठिकाने लगे रहेंगे।
<laughs> आप कभी यही तो ना, आप जब शब्द इस्तेमाल करते थे ठिकाने, तो लोगों को डरा देते हैं।
ये डर नहीं है, ये सिर्फ प्रभाव बताना है कि वो जब एक बाण में समुद्र सोख सकते हैं तो तुम्हारी नानी याद आ जाएगी, इसलिए सावधान।
हैं। मांसाहारी,
<laughs> ये मूर्ख हैं, इन्होंने Ram को नहीं पढ़ा, प्रभु श्री Ram को नहीं पढ़ा, इन्होंने समझा भी नहीं। ज्ञानी है नहीं, अज्ञानी अपने आप को मानते नहीं।
धीरोदात्त नायक।
ये वो ज्ञानी है नहीं, अज्ञानी अपने आप को मान नहीं रहे, इसलिए उनकी मति खराब हो गई। और भगवान इनको सदगति दे और शुद्ध मति दे, ये ईश्वर से प्रार्थना है। अब प्रभु श्री Ram को जानो पहले, रामचरितमानस पढ़ो, गढ़ो, समझो। खेल ही खेल सकल नृप लीला।
हम्म,
लीला तो करते हैं, लेकिन परमात्मा ने अमर्यादित काम नहीं किया। वो ब्रह्म जो शत्रु के साथ भी अमर्यादित काम नहीं करता, वो ब्रह्म नारायण नर बनकर आया, वो ऐसा कार्य करेगा। मूर्खतापूर्ण बात है। न Ram को जाना है, न उन्होंने रामत्व को जाना।
माफी मांग ली उन्होंने बाद में।
मांगना ही चाहिए, उन्होंने बोलना भी नहीं चाहिए, उन्हें तो ना बोलने का अधिकार है।
आपको तो निमंत्रण मिल गया ना?
हाँ मिला।
<laughs> बहुतों को नहीं मिला।
अब क्या बताएं, Ram जी जिनको बुलाते हैं वही जाते हैं, सब नहीं जाते हैं।
अच्छा, जिनको मिला वो नहीं जा रहे हैं तो क्या कहेंगे?
और वो बड़े वाले अभागी हैं।